मैं इस वक्त किसी अन्ना उन टॉप पे हूँ यहां पहुचना थोड़ा मुश्किल था लेकिन अगर मुश्किल ना होता तो मज़ा भी ना आता सुबह दस बजे हम गाड़ियों में लोड हुए के जल्दी पहुँचके ट्रेकिंग स्टार्ट करें मगर फिर आते हैं हमारे शाजी यार वो सारी बाते तो ठीक है लेकिन मेरी अमी हमेशा कहती है कि गर से बाहर तुमने नाच्टा किये बगएर नहीं जाना तो पहले मैं नाच्टा बनाऊंगा उसके बाद नाच्टा करूँगा फिर नाच्टा करके मुझे वाश्यूम जाना होता है तो उसके बाद ही मैं आ सकता हूँ तो मुझे दस साड़े दस लग जाएंगे तो भाई मेरा वेट करो जाने के लिए फिर हमें भी तो सफर में भूख लगती है यहां एक सवाल है यहां के लिए से लाच्टा नहीं जाच्टा एंगे लूब च़्टा इसी है I have been keeping my finger on the pulse of travel industry over these last few months and as a travel insider, trust me when I say that the industry is humming with discussion और जब तक कोई नहीं जान था कि इस पेंडेमिक के बाद ट्रैवल वापस होगा मेरे नीश के सब लोग इस एक चीज़ पर मुद्टफिक है कि कुछ बड़ी तब्दिली की ज़रूरत है ज्यादा तर ट्रैवल आपरेटर्स जिनके साथ मैं राप्ते में हूँ वो पाइदार सफर की तरफ इशारा कर रहे है यह इस से भी तखलीकी सफर आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता है इस किसम की सियाहत का मकसद हर मन्जिल में महुलियाती अमल, सकाफ्ती, सदाकत और माशरती इंसाफ को वरकणा रखना है लेकिन क्या पाइदार सियाहत काफी है मुझे यगीन नहीं आ रहा बढ़ती हुई आलमी आबादी बढ़ती सियाहों की तादाद मुझे खुछ से पूछना होगा और आप से क्या पाकिस्तान में टूरिजम खुद पाइदार है कैसे इतना ओवर टूरिजम में सफर पाइदार हो सकता है क्या इस तहकाम एक मुस्तकल हल है या क्या में महज कम सफर की सरूरत है I don't have the answers but as someone who makes a living from making travel content this is a question I grapple with every single day morally, creatively, emotionally there are no right or wrong answers here I would love to hear your thoughts and this is why we came here गिरते पड़ते जब फाइनली हैं दो वक्त की रोटी भी नसीब नई मैं उत्में करू दबा के रोजपा गोस्ताना वक्त तो है सबसे गरते पड़ते जब फाइनली हम वापस आ गए तो शायद हम में से किसी को बेवकूफी लग रही होगी उस टाइम के हम क्यों गए थे पर यकीन करें आज उसी वक्त को मैं सबसे ज़्यादा याद कर रहा हूँ तो यह है वो वक्त जिसे शायद हम कभी अकेले में मिस करेंगे या फिर यह है वो मेमरीज जिन्हें हम कभी अपने बुड़ाबे में याद करेंगे लेकिन सबसे अच्छी बात के तब भी हम सब मिल के याद करेंगे Because these are my friends Friends on that family level नहीं है याद करेंगे याद करेंगे याद करेंगे झाल